नमस्कार, खबरों की खबर में आपका स्वागत है। अरविंद केजरीवाल के जेल मंत्री तथा कथित कट्टर ईमानदार सरकार के जेल मंत्री जेल के अंदर किस तरीके से रंगरेलियां मना रहे हैं, उसका तीन तीन वीडियो आज सामने आ गया और इसके आते ही बवाल मच गया। अरविंद केजरीवाल तो मुंह छिपाते फिर रहे हैं और सामने manish sisodia आ गए। उन्होंने बहानेबाजी फिर से शुरू कर दी, लेकिन ये जो तीन वीडियो आया है उसकी आज आप एनालिसिस देखेंगे, उसको जानने और समझने की कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा कि कितना मक्कार है ये केजरीवाल और इसका पूरा गैंग। जो दिन के उजाले की तरह साफ है उसे ये साजिश और मजाक बता रहा है। ये तीन वीडियो हमारे पास भी है, एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा, लेकिन इस वीडियो के एनालिसिस से पहले जरा जेल मंत्री सत्येंद्र जैन, जिस शख्स की यादाश्त चली गई थी कोरोना काल की वजह से, कोरोना से ग्रसित होने की वजह से, जब ईडी ने इसके सामने इसके कुकर्मों के कागजात सामने रखे थे तो यह बहाना बजा रहा था कि इसकी यादाश्त चली गई है, मुझे कोरोना हुआ है, और यह शख्स जेल के अंदर क्या कर रहा है और किस तरीके से जेल के अधिकारियों ने अपने जेल मंत्री के लिए तमाम जेल मैनुअल को ताक पर रख दिया और जिस तरह की फैसिलिटी दी गई इस आम आदमी को, वो आश्चर्यचकित करने वाला है। वीडियो पे आऊंगा, लेकिन उसकी बानगी आप समझिए। ये जो वीडियो नजर आ रहा है आपको, इस वीडियो में सत्येंद्र जैन के कमरे के हाव भाव को समझिए। इसमें तीन पिल्लो नजर आ रहे हैं, बारह बॉटल बिसलरी के, एक डस्टबिन भी नजर आ रहा है, विजिटर्स के लिए चेयर भी है, साथ ही साथ मसाज करने वाला शख्स भी नजर आ रहा है, तेल से मसाज हो रहा है, और बेड के ऊपर जो रजाई रखी हुई है उसके ऊपर एक टीवी का रिमोट भी नजर आ रहा है, मतलब टीवी भी है। और बेड के बगल में जो स्विच है उसमें एसी का प्लग भी नजर आ रहा है, मतलब एसी भी है, बिसलरी भी है, टीवी भी है, साफ सुथरा गद्दा कंफर्टेबल बेड भी है और गेस्ट के लिए बाकायदा वहां पे चेयर भी है। अब केजरीवाल तो कहता था कि हमने तो जेल को सुधार दिया है, हमने जेल से वीआईपी कल्चर खत्म कर दिया, ये किस तरह का VIP treatment हो रहा है? और ये कह रहे हैं कि भाई हमारे ऊपर खामखा आरोप लगाया जा रहा है। एक दिन पहले कोर्ट ने सत्येंद्र जैन के बेल को रिजेक्ट किया और यह कहा कि तुम्हारे ऊपर जो आरोप लगे हैं वो प्राइमा फेसी सही हैं और तुम इतने खतरनाक व्यक्ति हो कि जो जेल के अंदर पूरे जेल प्रशासन को उलट पुलट कर सकता है, कानून को तोड़वा सकता है, वो व्यक्ति अगर बाहर चला जाए तो वो गवाह और सबूतों को क्या करेगा। ये जज साहब सोचते हुए इसे वापस तिहाड़ जेल भेज दिया गया। जिस जेल नंबर सेवन तिहाड़ के अंदर जो जेल अधिकारी था उसको सस्पेंड भी कर दिया गया। क्यों? क्योंकि ये जो कुकर्म चल रहा है, नियमों की जो अनदेखी की गई, वो इतिहास में पहले कभी नहीं हुआ कि उसका वीडियो बाहर आ गया हो। पहले वीडियो नंबर वन से देखते हैं। ये वीडियो तेरह सितंबर 2022 का है, मतलब ज्यादा पुराना नहीं है। और टाइम देखिए, दोपहर का टाइम है एक बज के ग्यारह मिनट, माने बारह एक बजे के आसपास ये सारी घटनाएं चल रही है। मसाज चल रहा है, मसाज चल रहा है और वीडियो के शुरुआत में नजर आ रहा है कि सत्येंद्र जैन कुछ कागजों को पढ़ रहा है। भाई कागज को पढ़ रहे हो, मसाज करवा रहे हो, ये कागज क्या है? ये कौन से इंफॉर्मेशन हैं? ये जेल मंत्रालय के कागजात थे कि स्वास्थ्य मंत्रालय के कागजात थे? ये कागजात तुम्हारे पास आए कहां से? इस सवाल का जवाब कौन देगा? केजरीवाल देगा, manish sisodia देगा, कौन देगा? अब इसमें एक और बात समझिए, इस वीडियो के एंड में ये कागज जो सत्येंद्र जैन पढ़ रहा है, वो कागज उस मसाज करने वाले शख्स को दे दिया गया और मसाज करने वाला शख्स उसे अपने साथ लेकर के बाहर जा रहा है। ये वीडियो में नजर आ रहा है। भाई ये क्या कागज थे? तमाशा हो रहा है। और बेशर्मी के साथ manish sisodia बाहर आते हैं और ये कहते हैं कि बीजेपी इलाज का मजाक बना रही है। सत्येंद्र जैन की मेडिकल रिपोर्ट है जिसमें डॉक्टर ने उन्हें नियमित रूप से फिजियोथेरेपी लेने की सलाह दी है। बीजेपी की सरकार ने सत्येंद्र जैन को झूठे केस में फंसाकर जेल में रखा हुआ है। आज इनके इलाज का सीसीटीवी दिखाकर बीमारी का मजाक बना रही है। बीमारी कोई भी हो सकता है, प्रधानमंत्री भी, जेल में बंद आदमी भी, लेकिन इतना घटिया काम बीजेपी के अलावा कोई नहीं कर सकता। यह काम घटिया है।
सीसीटीवी फुटेज बाहर दिखाना यह काम घटिया है और जो मसाज करा रहा है वो पुण्य का काम कर रहा है। अजीब कहानी है। इनको दिक्कत इस बात की वीडियो क्यों रिलीज कर दिया गया? वीडियो इसलिए रिलीज किया गया क्योंकि ईडी ने इन तमाम वीडियोस को कोर्ट के सामने दिया और कोर्ट के अंदर दिया गया एविडेंस वो पब्लिक प्रॉपर्टी है और मीडिया को आप रोक दोगे इसे चलाने से? वो पैसे खाकर जो टेलीविजन चैनल वाले नहीं दिखा रहे थे, नहीं बता रहे थे, तुम्हारे ऊपर सवाल नहीं खड़े कर रहे हैं, इसका मतलब क्या आप नहीं चाहते कि मीडिया अच्छी वही जो आपके तलवे चाटे? और जो सच्चाई, ये जो कुकर्म हो रहा है जेल के अंदर, उसको दिखाए तो ये बड़ा बवाल हो जाएगा। क्या कर रहा है? वीडियो नंबर टू में देखिए। वीडियो नंबर टू चौदह सितंबर का है, आठ बजकर छब्बीस मिनट का है रात के। ये पोस्ट डिनर वहां पे बवाल चल रहा है, मसाज, और ये कह रहे हैं कि भाई मजाक उड़ाया जा रहा है। क्या इस तरह का मसाज हर जेल में बंद आम कैदी को मिलती है? टीवी, एसी, ये सारी सुविधाएं छह महीने से जो सत्येंद्र जैन ले रहा है, क्या ये सबके लिए उपलब्ध है? लेकिन मक्कारों की बहानेबाजी देखिए, क्या कह रहा है सिसोदिया। सत्येंद्र जैन छह महीने से जेल में बंद हैं, उन्हें गिरने से रीढ़ की हड्डी में चोट लगी, जिसके बाद अस्पताल में भर्ती कराना पड़ा। उनकी दो सर्जरी हुई। डिस्चार्ज करते समय डॉक्टर ने फिजियोथेरेपी के लिए कहा था। एक तो आपने उस आदमी को गलत तरीके से जेल में डाल रखा है, ऊपर से उसके इलाज का मजाक बना रहे हैं। मैंने कुछ डॉक्टरों से बात की, वीडियो दिखाया, पूछा ये फिजियोथेरेपी चल रहा है या मसाज चल रहा है? भाई फिजियोथेरेपी जेल के अंदर, हाँ, बादाम तेल से, ये कौन सी फिजियोथेरेपी है? ये कौन सा Aam Aadmi Party का स्पेशलिस्ट फिजियोथेरेपिस्ट आ गया जो चंपी कर रहा है बालों में? रीढ़ की हड्डी में दिक्कत है, तलवे में तेल लगाया जा रहा है, तमाशा बना रखा है सबको। क्या समझ में आ रहा है? क्या आप इस तरह की झूठ कहेंगे और लोग मान लेंगे?
कब गिरे वो? जेल के अंदर, जेल के बाहर? और चलो डॉक्टर ने कहा भाई रेगुलर फिजियोथेरेपी इनकी, इनको जरूरत है, तो इस फिजियोथेरेपिस्ट का नाम बताओ, किसने अलाउ किया, किसके परमिशन से वो उसके कमरे में था, उसके पास फिजियोथेरेपी की कोई डिग्री है या घर का कोई ड्राइवर या नौकर है? आपने पूरे सिस्टम को अपने पॉकेट में समझ रखा है। और अगर इसे अनुमति मिल गई होती, अगर कोई वैलिड रीजन की वजह से, डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन की वजह से फिजियोथेरेपी जी जा रही थी, तो डॉक्टर के जो एक्सपर्ट डॉक्टर्स हैं उनको वीडियो बना करके बताना चाहिए कि रीढ़ की हड्डी में जब दिक्कत होती है तो फिजियोथेरेपी और मालिश में बड़ा फर्क होता है। फिजियोथेरेपी एक्सरसाइज कराने के लिए किया जाता है, यह पैरों में तेल की मालिश लगने से इसको फिजियोथेरेपी नहीं कहते हैं। माने झूठ, मक्कारी, इसकी इन लोगों ने इंतहा कर दी। दिक्कत क्या है यह कोई बताएगा कि इस तरीके से आप जेल के अंदर किसी को भी घुसा ले रहे हो? तीसरा वीडियो देखिए, यह भी रात का है, आठ साढ़े आठ बजे का, इकतीस इक्कीस सितंबर का। तीन चार लोग मेहमान बैठे हुए, कौन लोग हैं ये भाई? क्या इस तरह से रात के अंधेरे में डिनर के बाद लोगों को बिठा करके वहां मसाज भी चल रहा है, हाथ उंगली दबाई जा रही है। अजीबोगरीब फिजियोथेरेपी है। ऐसी फिजियोथेरेपी सबको चाहिए होती है क्या आम आदमी पार्टी में? तो ये जो बहानेबाजी आम आदमी पार्टी की तरफ से की जा रही है कि भाई हम तो, हमारा मजाक उड़ाया जा रहा है, ये मजाक नहीं है, ये तुम्हारे कुकर्मों का फल है। लोग देख पा रहे हैं कि केजरीवाल सोचता कुछ है, बोलता कुछ है, करता कुछ है, और उसके चट्टे बट्टे इन लोगों ने नियम कानून और मर्यादाओं को ताक पे रख दिया है। भाई फिजियोथेरेपी की जरूरत थी, दिल्ली के अस्पताल में उसको कोर्ट के जरिए आपने पहुंचा दिया, ईडी के लोग वहां पहुंचे तो भाई साहब वहां पे हा हा ही कर रहे थे, कमरे में उनकी पत्नी भी थी। भाई ये क्या चल रहा है? ये जेल में खेल हो रहा है।
manish sisodia बताएंगे कि सत्येंद्र जैन की पत्नी कैसे उसके सेल तक पहुंच जाती है, क्योंकि यह भी आरोप लगा जेल में कभी भी आ जाती है, कभी भी मिल लेती है। और दूसरे आरोपियों को सेम केस के उसे सत्येंद्र जैन से मिलवाने की व्यवस्था ये कब से फिजियोथेरेपी का पार्ट हो गया? तीन तीन लोग मसाज की जरूरत पड़ती है क्या? वो मीटिंग देखिए वीडियो, तीन चार लोग कमरे में बैठे, वहां पार्टी चल रही है। अरविंद केजरीवाल ने राजनीति की तमाम मर्यादाओं को ताक पर रख दिया है। यह व्यक्ति जो खुद को कट्टर ईमानदार कहता है, इनके चेले चपाटी, इनके मंत्रियों को देखकर तो ऐसा लगता है कि जिस हिसाब से बिहार में जंगल राज के दौरान जिस तरह से गुंडे मवाली, डॉन, बाहुबली ये जेल के अंदर मजलिस लगाया करते थे, सत्येंद्र जैन वही काम कर रहा है। ये कोई नहीं कह रहा कि भाई वीडियो गलत है या इसके ऊपर कोई सवालिया निशान, ये सब कुछ एक्सेप्ट कर लिया गया है। कोर्ट के अंदर बकायदा इसे पेश किया जा चुका है और ये एविडेंस जो कोर्ट के अंदर डाला गया अब ये जनता की अदालत में भी सामने आ गया है। इसलिए केजरीवाल की जो चतुराई है, झूठ बोलने की जो कला है, अब धीरे-धीरे जनता को भी समझ में आने लगी है। अरविंद केजरीवाल बड़ी बेशर्मी से कह रहे थे कि सत्येंद्र जैन किसी दूसरे देश में होता तो उसे पद्मश्री, पद्म विभूषण, भारत रत्न मिल गया होता। हम्म, ऐसे ऐसे लोगों को भारत रत्न दिलवाना चाहते हो केजरीवाल, जो जेल के अंदर रहकर जेल मंत्री बना हुआ है, जिसे बेल बार बार कोर्ट रिजेक्ट कर दे रही है, जो हवाला के कारोबार में पूरी तरीके से संलिप्त पाया गया है और जो कानून को ताक पर रखकर अपने मंत्री पद का धौंस दिखाकर जेल के अंदर जेल मैनुअल की, इसको कहते हैं पुर्जे पुर्जे उड़ा रहा है। तो ये बहानेबाजी अब नहीं चलेगी। इस तरह के कारनामों पे जो लोग इसमें संलिप्त हैं उनको कड़ी से कड़ी सजा मिलनी चाहिए। हमारी नजर लगातार बनी हुई है सत्येंद्र जैन और आम आदमी पार्टी के तमाम गड़बड़ झालाओं पे। आप देखते रहिए Capital TV. हमारे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और Capital TV को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।